सो हे गाइज, कैसे हैं आप लोग? आई होप सब मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। फिर से आपका स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। और आज की वीडियो होने वाली है खास, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपनी गवर्नमेंट टैबलेट को कर सकते हैं नॉर्मल, वो भी ऐप लॉन्चर के जरिए। आपको कुछ नहीं, पीसी की वगैरह की कुछ जरूरत नहीं पड़ेगी। सिंपल जो आपको मैं बताऊंगा बस वही करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, अपनी टैबलेट को कर लेना है रीस्टार्ट। रीस्टार्ट आपको सभी को पता है कि कैसे करते हैं। हमें पावर प्लस या आपको पावर मतलब पावर बटन दाब के आपको वॉल्यूम माइनस बटन प्रेस करके रखना है, तब आपका जो टैबलेट है वो रीस्टार्ट होने लग जाएगा। और जब रीस्टार्ट होगा तो आपको क्या करना है वो मैं आपको बता दूं। जैसे कि आपके सामने टैबलेट है, ये रीस्टार्ट होने लग गया है, तो आपको यहाँ से जैसे <coughs> सॉरी पहले तो आप जैसे नीचे से ऊपर की तरफ करोगे, लेकिन जब आपका स्टार्ट हो जाएगा टैबलेट तो ऊपर से आपको सर्च का ऑप्शन निकालना है। मैंने पहले भी आपको बताया है और अब भी आपको बता रहा हूँ। जैसे यहाँ पे हमारा टैबलेट अब स्टार्ट होगा तो ऊपर से मैं वो लेके आता हूँ जो सर्च वाला बटन है, उसे ऐसे ऐसे आपको करके यहाँ पे ऊपर सर्च का बटन मिलेगा। यहाँ से तीन चार बार आप क्लिक करोगे नीचे सर्च का ऑप्शन आ जाएगा। लेकिन आपको यहाँ पे एक प्रॉब्लम भी आ सकती है जो मैं आपको बता देता हूँ कि आपका टैबलेट जैसे कि देख सकते हो दोबारा ये वहीं पर आ गया है, लेकिन अब आपको फिर से वही स्टेप फॉलो करना है। दोबारा से फिर आपको अपने टैबलेट को क्या करना है, रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट का मैंने आपको पहले ही बता दिया है क्या है। रीस्टार्ट पावर बटन प्रेस करके रखना है, साथ में वॉल्यूम माइनस बटन प्रेस करके रखना है। तो ऐसे आपको प्रॉब्लम आ सकती है क्योंकि फर्स्ट टाइम में शायद ही आपका ये टैबलेट में जो ट्रिक है वर्क करे, तो आपको दो या तीन बार ट्राई करके देखना है, शायद आप वाले जो टैबलेट के अंदर है ये ट्रिक वर्क कर जाए। तो अगर आपके टैबलेट के अंदर ये ट्रिक वर्क कर जाती है तो आप प्लीज़ कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा, ताकि दूसरों को भी हौसला मिले इस बात से, क्योंकि ये बहुत सारी टैबलेट में वर्क नहीं करेगी। तो सेम वही प्रोसेस अब मैं अप्लाई कर देता हूँ। दोबारा फिर सर्च पे जाता हूँ और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा गेम लॉन्चर, ठीक है। तो आपको डायरेक्ट गेम लॉन्चर पे क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे आ जाने के बाद आपको कुछ नहीं करना, आपका गेम लॉन्चर ओपन हो जाएगा। ऊपर की तरफ आप देखोगे तो यहाँ पे आपको जो स्टूडेंट की उसे एप्लीकेशन मिलेगी, इसको प्रेस करके रखना है और इसे अनइंस्टॉल कर देना है, ठीक है साथियों। अनइंस्टॉल करने के बाद कुछ भी नहीं करना है। आप देख सकते हो कि एडिट ऐप में दोबारा जाओगे तो यहाँ पे वो टैबलेट आपको नहीं मिलेगा, जो स्टूडेंट के उसे टैबलेट तो सॉरी एप्लीकेशन है वो नहीं मिलेगा और वो वहाँ पे अनइंस्टॉल हो जाएगा। अनइंस्टॉल होने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, आपका टैबलेट है जो वो नॉर्मल हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो। और आपको यहाँ पे एक वर्क और करना है, आपका होम की प्रेस कर, करते ही रहना है जब तक यहाँ पे बैकग्राउंड में, क्योंकि दोबारा से जो ये देखो यहाँ पे आया था इसे आपको हटाते रहना है, क्योंकि बैकग्राउंड में आपका जो स्टूडेंट के उसका एप्लीकेशन है वो दोबारा डाउनलोड हो सकता है, इसलिए आपको ये ट्रिक ज़रूरी फॉलो करनी है। तो साथियों ये थी वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना। आप ऐसे अपने टैबलेट को नॉर्मल कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।